आपका पहला प्रश्न है, लॉजिस्टिक्स कंपनी ईकॉम एक्सप्रेस ने सही पतों एड्रेस की जानकारी प्राप्त करने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की? आपका ऑप्शन है अ Facebook, B what 3 words, C Google Maps, D Twitter. सही उत्तर है option B what 3 words. Logistics company Ecom Express ने व्हाट 3 वर्ड्स के साथ हाल ही में साझेदारी की है, जिससे कि कंपनी की इनोवेटिव लोकेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से ज्यादा सटीक पतों के साथ डिलीवरी वाले अपनी मंजिल पर पहुंच सके। प्रश्न 2। किस राज्य को best mountain hill view destination के लिए आउटलुक ट्रैवलर अवार्ड 2022 का रजत पुरस्कार जीता है? आपका ऑप्शन है अ Rajasthan, B Tamil Nadu, C Assam, D Punjab. सही उत्तर है ऑप्शन बी तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य में नीलगिरी और कौनूर ने देश में best mountain hill view destination के लिए आउटलुक ट्रैवलर पुरस्कार 2022 का रजत सम्मान जीता है। प्रश्न 3। हाल ही में अनंगताल झील अनंगताल लेक को राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित कर दिया गया है। यह झील किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? आपका ऑप्शन है अ Meghalaya, B Delhi, C Goa, D Ladakh. सही उत्तर है ऑप्शन बी दिल्ली। दिल्ली में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के मेहरौली में कुतुब मीनार के पास स्थित अनंगताल को हाल ही में राष्ट्रीय स्मारक घोषित करने का गजट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। प्रश्न 4। पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने हाल ही में किस नामक एक पुस्तक का विमोचन किया? आपका ऑप्शन है अ Jyotipunj, B a new India selected writing 2014 से 19, C exam warriors, D president Pranab Mukherjee. सही उत्तर है option B a new India selected writing 2014 से 19। पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने a new India selected writing 2014 से 19 नाम की एक पुस्तक का हाल ही में विमोचन किया, जो कि पूर्व केंद्रीय मंत्री और पद्म विभूषण अरुण जेटली की पुण्यतिथि पर उनके चयनित लेखों का संकलन है। प्रश्न 5। हाल ही में किसे राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन CPA में कोषाध्यक्ष चुना गया है?
आपका ऑप्शन है A Kapil Sibal, B Kapil Sharma, C Anurag Sharma, D Anurag Thakur. सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुराग शर्मा। श्री शर्मा को कोषाध्यक्ष को कनाडा के हैलीफैक्स में हुए 65वें राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन में चुना गया है। प्रश्न 6। इंडोनेशिया के जकार्ता में आयोजित की गई इंटरनेशनल एक्सपो में किस भारतीय ने वर्ल्ड स्टैम्प चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता? आपका ऑप्शन है A Ashok Sharma, B Virendra Sharma, C Ravindra Sharma, D Ashok Singh. सही उत्तर है option B Virendra Sharma. Federation of International Philately की तरफ से इंडोनेशिया के जकार्ता में आयोजित की गई इंटरनेशनल एक्सपो में भारत में राजस्थान के उदयपुर निवासी वीरेंद्र शर्मा ने वर्ल्ड स्टैम्प चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतकर विश्व में राजस्थान का नाम रोशन किया है। प्रश्न 7। हाल ही में किसे रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO का अध्यक्ष नियुक्त किया? आपका ऑप्शन है A रघुवीर V Kamat, B Sudhir V Kamat, C Balveer V Kamat, D Sameer V Kamat. सही उत्तर है option D Sameer V Kamat. प्रतिष्ठित वैज्ञानिक समीर वी कामत को हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग का सचिव तथा रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। प्रश्न 8। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजकों किस देश में होगा? आपका ऑप्शन है A Japan, B Hungary, C Bulgaria, D Bharat. सही उत्तर है ऑप्शन बी हंगरी। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजन हंगरी देश की राजधानी में बुडापेस्ट के 14 स्टेडियम में अगस्त के 19 से 27 2023 के बीच तक होगा।